बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome guys, आज हम 70-411 installing and configuring Windows Server 2012 का लेक्चर नंबर 3 स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले दो लेक्चर्स में हमने एक्टिव डायरेक्टरी को देखा, जिसमें हमने ADC को इंस्टॉल करना देखा, उसकी कॉन्फ़िगरेशन देखी। उसके बाद हमने अपने ग्रुप पॉलिसी में गए, ग्रुप पॉलिसी की फ़िल्टरिंग को हमने देखा कि क्योंकि पहले 410 में हमने ग्रुप पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करना देखा था कि ग्रुप पॉलिसी इम्प्लीमेंट किस तरह होती है, किसी सर्वर पर लगती किस तरह है, डिफरेंट मशीन्स पर, डिफरेंट क्लाइंट्स पर। उसके बाद हमने उसकी फ़िल्टरिंग की थी OU के ज़रिए और इस दफ़ा हमने उसकी फ़िल्टरिंग की है ग्रुप के ज़रिए। ओके, तो अब चलते हैं अपने लेक्चर नंबर 3 की तरफ और देखते हैं लेक्चर नंबर 3 में आज हम किस चीज़ को कवर करेंगे। ओके, तो इस लेक्चर में हम अपने File Server को कवर करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि File Server एक्चुअली होता क्या है, इसकी जो डेफिनेशंस है हम उसको पढ़ेंगे, फिर आपको File Server कॉन्फ़िगर भी करेंगे हम। उसके बाद File Server के बाद एक इसका एडवांस फीचर होता है DFS। ठीक है, हम DFS को देखेंगे कि overview of DFS, DFS actually है क्या, क्यों यूज़ होता है, कैसे यूज़ होता है। फिर DFS name space को discuss करेंगे कि नेम स्पेस क्या होती है DFS की, उसको कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। फिर उस नेम स्पेस के अंदर डिफरेंट शेयर फोल्डर्स को कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। और इन File Server को एक साइड पे है और ये DFS एक साइड पे है, तो इन तीनों का, इस DFS का क्या डिफरेंस है और File Server का इन दोनों में क्या डिफरेंस है, और DFS क्यों यूज़ होता है, File Server कहाँ यूज़ होता है, इन चीज़ों को हम discuss करेंगे और देखेंगे कि क्या हमारे एडवांटेज मिलते हैं हमें DFS के ज़रिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम discuss करते हैं File Server को। File Server क्या होता है, तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, हमने पहले भी एक दफ़ा कॉन्फ़िगर किया था अपने लेक्चर्स में 410 में। क्लाइंट सर्वर जो मॉडल होता है, जो कि क्लाइंट सर्वर मॉडल और file server is a computer, कि कोई भी कंप्यूटर हो सकता है आपके एनवायरनमेंट में। अगर आपके पास 5-6 कंप्यूटर आपके एनवायरनमेंट में चल रहे हैं तो कोई भी कंप्यूटर हो सकता है जो रिस्पॉन्सिबल होता है for the central storage and management of data files, so other computers on the same network can access the file. मतलब कि अगर आपका ये नेटवर्क है, इसके ऊपर डिफरेंट आपके कंप्यूटर्स पड़े हुए हैं, ठीक है, इनमें से कोई भी जो मशीन है वो आपकी as a file server act कर सकती है। फ़र्क क्या, आप उस मशीन के ऊपर एक फोल्डर को शेयर करेंगे, ठीक है, और उस फोल्डर को बाकी ये दो कंप्यूटर जो सेम नेटवर्क पे हैं उसको एक्सेस करेंगे। तो एक्चुअली इस सिनेरियो में आपकी जो ये मशीन है वो आपकी as a file server act कर रही है। ठीक है, File Server अलाउ करती है यूज़र्स को कि जितने भी यूज़र यहाँ लॉगिन हैं वो इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकें, डाटा ट्रांसफ़र कर सकें, इस कंप्यूटर से इस कंप्यूटर पर डिफरेंट कंप्यूटर्स में डाटा ट्रांसफ़र कर सकें without any external storage like floppy disk के ज़रिए, CD के ज़रिए और किसी भी हार्ड ड्राइव के ज़रिए अगर डाटा शेयर करते हैं तो उसकी बजाय अगर वो अपना फोल्डर शेयर करते हैं तो वो अपने लैन केबल के ज़रिए जो उनका एथरनेट का कनेक्शन होता है उसके ज़रिए वो डाटा को एक सर्वर से दूसरे सर्वर पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है। कंप्यूटर की अगर कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो कंप्यूटर कोई भी हो सकता है जो एक्ट कर सकता है File Server, चाहे आपकी विंडोज़ हो, ठीक है, विंडोज़ 10 हो, विंडोज़ 8 हो, 7 हो, या आप अपने विंडोज़ सर्वर को कॉन्फ़िगर कर लें। इसमें क्या फ़र्क आएगा, जो विंडोज़ आपकी क्लाइंट मशीन है, जो विंडोज़ 7 विंडोज़ 10 जो क्लाइंट मशीन है उसकी और लिमिट होती है कि इतने user 5, 10, 15, 20 user at a time एक शेयर फोल्डर को एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन अगर हम डेडिकेटेड सर्वर 2008-12 की बात करें तो उसमें ये लिमिट बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से आपके ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र्स एक ही टाइम पे एक सर्वर को एक्सेस करके उसमें से फाइल्स वगैरह रीड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए रिकमेंडेड है, अगर आप अपने कंपनी में कोई File Server लगाना चाह रहे हैं, इंप्लीमेंट करना चाह रहे हैं, तो आप उसके लिए विंडोज़ सर्वर का इंतखाब करें, क्योंकि उसके अंदर आपको File Server के अलावा खाली फोल्डर शेयर करने के अलावा और भी बहुत सी ऑप्शंस मिलती हैं, जैसा कि आपकी फाइल स्क्रीनिंग होती है, कोटा मैनेजमेंट होता है आपका, ठीक है। इस तरह की डिफरेंट चीज़ें हैं जो आपको उन सर्वर में मिलती है जो आप इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि कोई इसमें बताया कि ये आपकी सिंपलेस्ट फॉर्म है, File Server में भी एन ऑर्डिनरी पीसी, जो कि पीसी हो, जो क्लाइंट्स की रिक्वेस्ट है उनको हैंडल कर सके, बस इसके लिए इतना काफ़ी है और वो कोई भी पीसी File Server की तरह एक्ट कर सकता है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट की बात करें तो माइक्रोसॉफ्ट का File Server आपके विंडोज सर्वर 2008 के अंदर होगा, लेकिन अगर यही चीज़ आप अपने माइक्रोसॉफ्ट के एनवायरनमेंट से बाहर लेके जाते हैं तो आपका कोई भी नैस बॉक्स, जिसे हम नेटवर्क एरिया स्टोरेज भी कहते हैं, ये एक स्टोरेज की तरह का होता है, इसके अंदर डिफरेंट हार्ड डिस्क लगी होती हैं, ये आपका नैस बॉक्स भी as a file server act कर सकता है। आप इसके ऊपर डिफरेंट फोल्डर बना सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। तो बजाय इसके कि आप विंडोज सर्वर को यूज़ करें, अगर आपके पास सेंट्रल स्टोरेज है तो आप उस सेंट्रल स्टोरेज को भी एज आ File Server अपना यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एक एग्जाम्पल देखते हैं File Server की। अच्छा, इसके अंदर मैं देखें आपके पास एक सर्वर 1 है, सर्वर 2 है और सर्वर 3 है, ठीक है। आपने इन तीनों सर्वर्स पे डिफरेंट किस्म के फोल्डर्स को शेयर किया हुआ, शेयर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तक, ठीक है। अब 8 9 तक आपने इन फोल्डर्स को शेयर किया हुआ है। अब ये डिफरेंट सर्वर्स पे क्यों है, पहला क्वेश्चन ये। तो इसका आंसर ये है कि बहुत सी रीज़न हो सकती हैं। हो सकता है कि जो हमारे सर्वर 1 है, 2 है, 3 है, इन तीनों के रिसोर्स इस काबिल नहीं है कि ये तमाम शेयर्स को होल्ड कर सकें, पहला। दूसरा ये है कि अगर आपका फॉर एग्जांपल सारे शेयर एक ही सर्वर पे होंगे और अगर वो जो मेन सर्वर है वो डाउन हो जाता है तो इस केस में आपके तमाम जो शेयर हैं वो अनएक्सेसिबल हो जाएंगे और आपको कोई भी आपकी फाइल्स नहीं मिलेगी उस टाइम में जब तक आपका सर्वर डाउन है। और तीसरा ये लोड बैलेंसिंग के लिए कि फॉर एग्जांपल आपके 3 शेयर हैं लेकिन आपके पास 100, 150, 200 यूज़र है, तो वो बजाय इसके कि सारे आपके एक सर्वर पे आए तो आपने डिफरेंट File Server कॉन्फ़िगर किए हुए हैं, 3 File Server. तो जिसको अगर HR का डाटा चाहिए, अगर उसे शेयर 1 का डाटा चाहिए तो उसे पता है कि मैंने SRV1 पे जाना है, SRV2 पे जाना है, SRV3 पे जाना है, ठीक है। अब इस चीज़ के लिए जो यूज़र है आपका, जो क्लाइंट एंड है, वो काफ़ी कंफ्यूज है। कंफ्यूज क्यों है कि फॉर एग्जांपल उसको ये याद नहीं रहता कि जो शेयर 6 है वो किस सर्वर पे पड़ा हुआ है, तो वो पहले उसे SRV1 पे ढूंढेगा, फिर SRV2 पे ढूंढेगा, फिर फाइनली देखेगा अच्छा ये यहाँ पड़ा हुआ है। इसी तरह अगर उसे कोई और शेयर चाहिए तो उसको पहले सोचना पड़ेगा कि आया ये शेयर मेरा किस सर्वर पे पड़ा हुआ है, क्योंकि जब वो उस सर्वर को एक्सेस करेगा तो डबल बैकस्लैश करेगा, या SRV3 देगा या SRV2 देगा या SRV1 देगा या इनके IP देगा। तो जब ये यूनिक आइडेंटिटी हो जाएगी तो उस सर्वर के ऊपर जो कुछ शेयर होगा वो उसको वही नजर आएगा, ठीक है। तमाम कुछ शेयर नहीं नजर, सब कुछ नजर उसको नहीं आ सकता। तो इस केस में जब आपके पास एनवायरनमेंट बड़ा है या आप अपनी सेंट्रल लोकेशन करना चाहते हैं या आप अपने डिफरेंट सर्वर्स कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं या आप अपनी नेम स्पेस यानी जो एक्सेसिबल इसको थोड़ा सा यूनिक करना चाहते हैं कि इसमें किसी भी SRV1 का नाम ना हो, कि ना SRV1 access करना, ना SRV2, ना SRV3, बल्कि मैं आपको एक और वर्चुअल नाम दूंगा, आपने उसको एक्सेस करना है। बैक एंड पे ये मेरी टेंशन है, ये हमारी टेंशन है कि मैं उसको किस तरह कॉन्फ़िगर करता हूँ, यूज़र को आपने सिर्फ वही URL देना है। तो इस केस में, इस सिनेरियो में आपका डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल सिस्टम DFS वो इंप्लीमेंट होता है जो इस सिनेरियो में आप इंप्लीमेंट करते हैं, ठीक है। अब हम DFS को पढ़ते हैं कि DFS होता क्या है। DFS क्या होता है? Distributed file system is used to make file distribution across multiple server appear to user as it's register on the one place in the network, ठीक है। मतलब ये है कि डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल सिस्टम क्या करता है, ये बैक एंड पे जो फाइल्स हैं जो आपके, जैसे मैंने जैसे पिछली स्लाइड में देखें कि आपके पास शेयर 1 2 3 4 5 6 7 8 है। यहाँ यूजर को रिमेंबर क्या करना है, SRV1 को भी याद करना है, 2 को भी याद करना है, 3 को भी याद करना है, और उसके बाद उसको ये याद करना है कि ये शेयर किस सर्वर पे पड़ा हुआ है। लेकिन जब हम DFS की बात करते हैं तो आप यूजर को एक सिंपल नाम देते हैं। फॉर एग्जांपल आप उसे कहते हैं कि तुमने डबल बैक स्लैश करके ABC पे जाना है, ठीक है, आप तुमने ABC पे जाना है, बस ये किसी सर्वर का नाम नहीं है। जब तुम ABC पे जाओगे तो तुम्हें ये शेयर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 के 9 शेयर नजर आएंगे। और एक्चुअली जब यूजर इसको एक्सेस करेगा किसी भी शेयर को, तो वो इसको यहां से फॉरवर्ड कर देगा रिक्वेस्ट को उस सर्वर के ऊपर, बजाय इसके कि यूजर एक एक सर्वर के ऊपर जाके ये कमांड चलाए, वो सिंपल एक बैकस्लैश करके इस चीज को एक्सेस कर लेगा, ठीक है। In the other words, DFS allow administrator to consolidate the file share that may exist on multiple servers। मतलब multiple servers पे आपके शेयर हो सकते हैं, SRV1 2 3 multiple servers पे आपके शेयर हो सकते हैं, लेकिन उनको एक्सेस करने का तरीका हमेशा एक ही रहेगा, एक और URL होगा, वर्चुअल URL होगा, ठीक है। वो वर्चुअल URL क्या है, वो है आपकी नेम स्पेस। नेम स्पेस के नाम आप जो भी रखेंगे, आप उसे ऐसा शेयर रखते हैं, आप उसको फाइल्स रखते हैं, डाटा रखते हैं, कुछ भी रख लें आप उस नेम स्पेस को, यूज़र हमेशा अपने नेम स्पेस मतलब SHR को एक्सेस करेगा और जब वो SHR को एक्सेस करेगा तो उसे तमाम के तमाम शेयर्स वहां नजर आएंगे जो एक्चुअली उस सर्वर पे नहीं पड़े हुए, जो कि किसी और सर्वर पे भी पड़े हो सकते हैं, उसी सर्वर पे भी पड़े हो सकते हैं और 3-4 सर्वर्स पे मिक्स भी पड़े हो सकते हैं। ठीक है, जब DFS name space की बात आती है तो नेम स्पेस का मैंने बता दिया। DFS replication की बात आती है तो DFS replication के लिए जब आप डिफरेंट सर्वर्स को कॉन्फ़िगर करते हैं तो ये ज़रूरी है कि वो शेयर्स एक दूसरे पे रेप्लिकेट हों। इसकी एग्जांपल मैं आपको आगे जाके दूंगा भी। सबसे पहले हम DFS name space की थोड़ी जो डेफिनेशन है उसको पढ़ लेते हैं। Enables you to group share folders, share folders का ग्रुप बना के that are located on different servers. जो डिफरेंट सर्वर्स पे शेयर फोल्डर पड़े हैं उनका एक ग्रुप बना के, लॉजिकल स्ट्रक्चर बना के आपको एक उसका नाम दे देता है। उस नेम को हमेशा आप एक्सेस करते हैं। ठीक है, each name space appear to user as a single share folder. Name space क्या होगी, जब वो डबल बैक स्लैश करके एक्सेस करेगा तो उसे एक ही नेम स्पेस नजर आएगी, एक ही शेयर फोल्डर नजर आएगा, बजाय इसके कि उसको 100, 200, 150 फोल्डर नजर आए। वो उस एक फोल्डर को एक्सेस करेगा और उस एक फोल्डर के अंदर फर्दर और सर्वर होंगे। ठीक है, with a series of sub folder ऐसे लिखा हुआ है। However, the underlying structure of the namespace can consist of numerous file share that are located on different servers and multiple sites. हाँ, उस फोल्डर जो उनके सब फोल्डर होंगे, जो शेयर फोल्डर होंगे, वो उसी सर्वर पे भी मौजूद हो सकते हैं और उसके अलावा डिफरेंट सर्वर्स पे भी वो रखे जा सकते हैं या पड़े हो सकते हैं और मल्टीपल साइट्स पे भी हो सकते हैं कि कुछ शेयर्स लाहौर में हैं, कुछ कराची में और कुछ डिफरेंट जगह पे पड़े हुए हैं। ठीक है, जब नेम स्पेस की बात करते हैं फिर बात बारी आती है आपकी रेप्लिकेशन की। रेप्लिकेशन करता है enable you to efficiently replicate folders including those referrals to be a DFS namespace path। इसके बारे में हम जब इसको प्रैक्टिकल करेंगे तब आपको पता चलेगा इसका कि फॉर एग्जांपल आपका एक SRV1 और SRV2 दो सर्वर हैं, दोनों सर्वर्स पे कुछ शेयर्स पड़े हुए हैं। ठीक है, और अब आप उन शेयर्स के अंदर जो डाटा है उसको भी रेप्लिकेट करना चाहते हैं कि इन केस मेरा अगर SRV1 down होता है तो मेरे तमाम के तमाम शेयर्स एक्सेसिबल हों और उनका डाटा वैसा ही मौजूद हो, तो उस केस में हम DFS replication को कॉन्फ़िगर करते हैं। ये करता है, ये एल्गोरिथम पे चलाता है और RDC compression करता है और ये इसको वहां से डाटा को एक सर्वर से दूसरे सर्वर पे जो है जो भी चेंजेस होती हैं उनको करता है। RDC detect changes to the data in a file, जो भी चेंज होता है, and it enable DFS replication to replicate it any change made in file block instead of entire file. पूरी फाइल को वहां से रेप्लिकेट कर देता है बजाय इसके कि फाइल में जो चेंज हुआ है उसको वहां से रेप्लिकेट करे। अभी इसकी हम एग्जांपल देखते हैं, कुछ पिक्चर्स देखते हैं तो आपका थोड़ा कॉन्सेप्ट इसके बारे में और क्लियर हो जाएगा।
ठीक है, सबसे पहले देखें जी, आपके लेफ्ट हैंड साइड पे आ रही है कि बिफोर DFS consolidation, कि फॉर एग्जांपल मेरे पास 4 सर्वर थे और 4 सर्वर से मेरे पास 4 शेयर पड़े हुए थे। शिकागो सर्वर था, उसके ऊपर मेरा होम का सर्वर पड़ा हुआ था, और एक मेरा एक और सर्वर था, उसके ऊपर ये था, ये सर्वर, ये, इन चारों सर्वर्स के ऊपर मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट शेयर्स पड़े हुए थे। ठीक है, अब यूज़र को मुझे बताना पड़ता था कि यार जो प्रोजेक्ट्स वाला तुम्हारा जो शेयर है ना वो शिकागो के सर्वर पे पड़ा हुआ है। ठीक है, सॉफ्टवेयर वाला जो आपका शेयर है वो आपके डेनवर के सर्वर पे पड़ा हुआ है। इसी तरह मुझे बताना पड़ता था। जब मैंने अपना DFS को इम्प्लीमेंट कर लिया, लगा लिया, तो क्या हुआ, मैंने उसे कहा कि ये एक नेम है पब्लिक, यहां तक तुमने इसको एक्सेस करना है, तुम्हें इससे फर्क नहीं पड़ता कि ये शेयर किस सर्वर पे है, कहां मौजूद है, तुम इसको एक्सेस करोगे। जब तुम इसको एक्सेस कर लोगे तुम्हारे पास ये चारों शेयर नजर आएंगे। ठीक है, एक्चुअली बैक एंड पे क्या है, बैक एंड पे ये जो शेयर हैं ये इसी तरह पड़े हुए हैं। होम का शेयर इधर ही पड़ा हुआ है, प्रोजेक्ट्स का शेयर इधर ही पड़ा हुआ है, ये शेयर आपका इधर ही पड़ा हुआ है। फिजिकली ये शेयर उधर ही है, लेकिन मैंने DFS को बीच में लाके एक वर्चुअल नेम बना के, इनके अंदर मैंने टारगेट दे दिया कि कोई भी बंदा अगर इस पाथ पे आके रिपोर्ट्स के फोल्डर को एक्सेस करता है तो तुमने उसकी जो रिक्वेस्ट है उसको तुमने फॉरवर्ड कर देना है इस सर्वर के ऊपर। बैक एंड पे हो रहा है, यूजर का इससे कोई गर्ज नहीं वो कहाँ यूज हो रहा है कहाँ नहीं यूज हो रहा। उसका काम सिंपल था कि उसने इस चीज़ को याद रखना है, ठीक है, और जो कि बहुत ईजी है याद करने के लिए, बजाय इसके कि वो तमाम के तमाम जो पूरा सर्वर है उसके नेम को याद करे। वो इसको लिखेगा, ये टाइप करेगा और वो इस सर्वर पहुंच जाएगा बैक एंड पे। ठीक है, अगर हम रेप्लिकेशन की बात करें तो ज़ाहिर बात है ये अगर ये सर्वर मेरा डाउन होता है तो इसका मतलब क्या है, मेरा ये पूरा जो एड्रेस है वो मेरा इनवैलिड हो जाएगा। इन केस मुझे ये सर्वर अप रखना है, या मैं चाहता हूँ कि अगर ये मेरा सर्वर डाउन हो उसके बाद भी ये जो है ये वैलिड रहे और रिपोर्ट्स का डाटा इसको मिलता रहे, तो मैं इन चारों की DFS replication on करूंगा। DFS replication में क्या होगा कि रिपोर्ट्स का फोल्डर यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, यहाँ भी और यहाँ भी, चारों पे पड़ा होगा और चारों पे रेप्लिकेट हो रहा होगा। इन केस मेरा कोई भी सर्वर डाउन होता तो रिक्वेस्ट उसी वक्त रिपोर्ट्स की इस सर्वर से उठ के इस सर्वर पर चली जाएगी और दूसरे सर्वर से रिपोर्ट्स का फोल्डर उसका एक्सेस हो जाएगा। ठीक है, <coughs> सॉरी, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में भी मैंने ये एग्जांपल दी है कि फॉर एग्जांपल एक ये वर्क स्टेशन है आपका, एक ये वर्क स्टेशन है, और ये अपने इस File Server को जिसको मैंने DFS बनाया हुआ है इसको एक्सेस करता है, और बैक एंड पे इसके पास DFS के पास 4 File Server पड़े हुए हैं, SMB protocol के ऊपर ये इनके ऊपर जाता है और यहाँ से फाइल्स जो हैं वो सब इनको ला के दे देता है। तो यूजर एक्चुअली इस सर्वर पे आ रहा है, ठीक है, वो इस सर्वर को एक्सेस कर रहा है, उसे गर्ज नहीं है कि ये सर्वर है, ये है, ये है, पीछे एक सर्वर है, 10 है, 20 है, 100 है, 150, जितने मर्जी सर्वर पीछे लगे हुए हैं, उसको गर्ज है इस सर्वर से जिससे उसने कनेक्ट करना है और इस सर्वर ने आगे तमाम रिक्वेस्टों को फॉरवर्ड करना है और उसको यूज करना है। इसकी एक और एग्जाम्पल ये है कि अगर आप यहाँ देखें मेरे पास नेम स्पेस, नेम स्पेस क्या होती है? नेम स्पेस आपकी डोमेन का नाम होता है। हमारे केस में ये mylab.local है तो mylab.local रहेगी, और सॉरी DFS आपका mylab.local रहेगा। नेम स्पेस क्या होगी? नेम स्पेस आपकी ये पब्लिक होगी जो मैं बनाऊंगा। हम SHR बनाएंगे या जो भी बनाएं वो पब्लिक होगी, यूजर ने इसको एक्सेस करना है, ठीक है। जैसे ये बता रहा है कि नेम स्पेस आपका जो सर्वर है वो ये है, नेम स्पेस रूट ये है, फोल्डर उसके अंदर पड़ा हुआ था एक सॉफ्टवेयर्स का, सॉफ्टवेयर्स के अंदर एक फोल्डर पड़ा हुआ है टूल्स का। अगर वो सॉफ्टवेयर को एक्सेस करता है तो इसी सर्वर पर रहेगा, सॉफ्टवेयर के अंदर अगर टूल्स एक्सेस करता है तो टूल्स का जो फोल्डर है या डाटा है वो इस सर्वर पे एग्जिस्ट नहीं करता, वो एग्जिस्ट करता है इस सर्वर पे और इस सर्वर पे। इन दो सर्वर्स की रेप्लिकेशन ऑन है और टूल्स का फोल्डर यहाँ है। तो मैं इस टूल्स के फोल्डर के अंदर जो लोकेशन दूंगा बैकएंड पे वो इस सर्वर की दूंगा और इस सर्वर की दूंगा। इसी तरह जो ट्रेनिंग गाइड का मेरा है शॉर्टकट, उसके अंदर जो मेरा फोल्डर पाथ होगा वो मेरा ये सर्वर होगा, ठीक है। ये एग्जांपल्स आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए काफ़ी हैं। बाकी अभी हम लैब करेंगे तो लैब में आपको इसकी ज़्यादा समझ आएगी कि हम इसे कॉन्फ़िगर कैसे करते हैं और ये यूज़ कैसे होता है, ठीक है। तो अब चलते हैं अपनी लैब की तरफ। लैब में देखते हैं कि हम DFS को कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं और इसको कैसे एक्सेस करते हैं और DFS implement करने से हमारे नेटवर्क पे क्या फ़र्क पड़ता है। ओके गाइस, हम अपनी लैब में आ चुके हैं और लैब में सबसे पहले हम DFS के लिए File Server का जो रोल है उसको इंस्टॉल करते हैं, उसको देखते हैं। जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि File Server का जो रोल होता है वो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाता है जब आप डोमेन कंट्रोलर पर तो इंस्टॉल हो जाता है क्योंकि उस पर हम फोल्डर शेयर करते हैं। और इसके अंदर आप देखें कि हमारे पास File Server के अंदर रोल तो इसका इंस्टॉल हो चुका है, लेकिन अगर आप DFS पे देखें तो ना हमारे पास DFS name space का रोल इंस्टॉल है और ना ही DFS replication का रोल इंस्टॉल है। तो हम क्या करेंगे, DFS name space का रोल भी इंस्टॉल कर देते हैं इसके अंदर और DFS replication का रोल भी इंस्टॉल कर देते हैं। और इसको मैं सिंपल नेक्स्ट कर रहा हूँ, नेक्स्ट कर रहा हूँ और यहाँ से मैं इसको रीस्टार्ट कर देता हूँ। अगर रीस्टार्ट इसको चाहिए तो ये ऑटोमेटिकली इसको रीस्टार्ट कर दे। ये रोल इंस्टॉल हो जाता है इसका। तो उसके बाद हम वापस आते हैं और फिर इसकी नेम स्पेस को कॉन्फ़िगर करते हैं और देखते हैं कि नेम स्पेस को कैसे कॉन्फ़िगर किया जाता है। ओके, तो ये हमारा जो रोल है वो इंस्टॉल हो चुका है और इसने रीस्टार्ट इसको नहीं किया। अभी फ़िलहाल मैं इसको क्लोज़ कर रहा हूँ <clears throat> और इसको हम मिनिमाइज़ कर देते हैं यहाँ से। और ठीक है, ये हमें इंफॉर्मेशन दे रहा है। अब इसके बाद आप अपने सर्वर्स के <clears throat> start menu में जाएं और यहाँ पर आप DFS लिखें तो आपके पास ये देखें DFS management का एक जो नया आइकन है वो आ रहा होगा। <clears throat> आप इसको ओपन करें।
<clears throat> अच्छा, ओपन करने से पहले अगर मैं इस सर्वर को आपको एक्सेस करके दिखा दूं, ये हमारा है, मेरे ख्याल में कौन सा सर्वर है, इसका IP क्या है, IP config 10.10.1 है, ठीक है। मेरा ये सर्वर है, ये जिसको ये मेरा डोमेन कंट्रोलर ही है, तो इसको मैं एक्सेस कर रहा हूँ। तो अभी देखें इसके ऊपर डाटा 1 का एक फोल्डर शेयर है, एक शेयर 1 का फोल्डर है। इसका मतलब मेरे पास दो फोल्डर शेयर हैं, नेट लॉग ऑन और सिस वॉल का फोल्डर, ये तो डोमेन कंट्रोलर का फोल्डर होता है, ये ऑटोमेटिकली शेयर होते हैं। तो शेयर 1 और डाटा 1 ये दो फोल्डर हैं जो मैंने इस पर कॉन्फ़िगर किए हैं इसके अंदर। और ये दो शेयर हैं, अगर ये दो हैं तो ये 3 4 5 6 होते तो ये मुझे इस तरह नज़र आते हैं, ठीक है। अभी मैं इसको इसके IP से एक्सेस कर रहा हूँ इस सर्वर को। अब नेक्स्ट जब हम इसको कॉन्फ़िगर करेंगे तो देखेंगे इसके ऊपर क्या फ़र्क आया। सबसे पहले इसको मैक्सिमम कर लेता हूँ। इसके अंदर सबसे पहले मैं नेम स्पेस है हमारी, हम नेम स्पेस पर जाते हैं तो अभी इस वक्त मेरे पास कोई नेम स्पेस कॉन्फ़िगर नहीं है। सबसे पहले हम नेम स्पेस कॉन्फ़िगर करते हैं। न्यू नेम स्पेस पे क्लिक करें, सर्वर का एड्रेस दें, किस सर्वर के ऊपर ये नेम स्पेस है। मेरे केस में ये मेरा DC local ही है, तो मैं इसको कंप्यूटर्स DC है, SRV1 है मेरा। मैं कहता हूँ जी SRV1 मेरा सर्वर है जिसके ऊपर नेम स्पेस कॉन्फ़िगर होगी, ठीक है। यही सर्वर है, आप चाहें तो आप अपना रिमोट सर्वर भी दे सकते हैं, ठीक है। और यहाँ उस नेम स्पेस का नाम होगा जिससे वो एक्सेस होगा। फॉर एग्जांपल जैसे ये इस तरह होगा कि mylab.local, ठीक है। ये आपकी नेम DFS का पाथ होगा और ये बैकस्लैश जो होगा इसके ऊपर आप अपना पाथ देंगे, SHR देते हैं आप, पब्लिक देते हैं, जो भी देते हैं। ये आपका ये पूछ रहा है कि ये क्या है, तो मैं ऐसे कहता हूँ जी SHR दे दो इसको, और एडिट सेटिंग इसकी मैं करूँगा। वो कह रहा है SHR को मैं कहाँ रखूँगा, इस नेम स्पेस को, इस फोल्डर को वो कहाँ रखेगा। मैं इसको ब्राउज करता हूँ, अभी मैं कहता हूँ C नहीं E पे रखो, और E के अंदर एक नया फोल्डर तुम बना दो नेम स्पेस का, और इस नेम स्पेस के फोल्डर के अंदर तुम इस फोल्डर को रखो। और इस फोल्डर के ऊपर क्या होगा, इसके अंदर टारगेट्स होंगे डिफरेंट, और परमिशंस क्या हमने देनी है। <clears throat> Administrator है फुल राइट्स, ऑल यूज़र है रीड एंड राइट परमिशन, आप ये दे सकते हैं, सही रहेगा। हमने ये दे दी है इसको। और अब मैं इसको नेक्स्ट कर रहा हूँ। नेक्स्ट करने के बाद वो पूछता है नेम स्पेस की टाइप, डोमेन नेम स्पेस, ओके का डोमेन नेम स्पेस इस तरह की बनेगी, mylab.local/hr या stand alone name space. Stand alone का हमें कोई फ़ायदा नहीं है हमारे केस में। स्टैंड अलोन से क्या होगा, फिर वो हमारे SRV1 का नेम या IP आ गया, यही तो हम नहीं चाहते। हम नहीं चाहते कि कोई भी क्लाइंट हमारा किसी सर्वर का IP दे, किसी सर्वर का एड्रेस दे, वो बजाय एक ये एड्रेस दे जो वर्चुअल एड्रेस है इसका, और इसके बैक एंड पे मैं जितने मर्जी सर्वर्स को कॉन्फ़िगर कर लूँ, ठीक है। तो मैं इसको इसलिए डोमेन लेवल नेम स्पेस पर रहने देता हूँ। इसको नेक्स्ट करता हूँ और यहाँ से नेम स्पेस को क्रिएट कर देता हूँ।
ये नेम स्पेस मेरी क्रिएट हो चुकी है। अब मैं इसके अंदर आता हूँ। अब देखें इस नेम स्पेस के ऊपर मेरे पास कोई फोल्डर नहीं है। अगर मैं अपने सर्वर को यहाँ से अब mylab.local और मैं इसको SHR हमने बनाया था उसको एक्सेस करता हूँ तो देखें ये मेरे पास SHR का शेयर बन गया, लेकिन इसके अंदर कुछ है नहीं। लेकिन अगर मैं इसकी ई ड्राइव में नेम स्पेस में जाता हूँ तो देखें यहाँ मैंने उस फोल्डर को कॉन्फ़िगर किया है कि वो उसको यहाँ सेव करें। ठीक है, अब हम चलते हैं अपनी नेम स्पेस पे और इसके अंदर एक फोल्डर को शेयर करते हैं। अच्छा, इसके अंदर सबसे पहले मैं राइट क्लिक करूंगा और कहूंगा न्यू फोल्डर। न्यू फोल्डर बनाता हूँ, कहेगा न्यू फोल्डर का नाम क्या है, मैं कहता हूँ जी HR data. ठीक है, मतलब शेयर डाटा HR data. वो कहेगा अच्छा जी फोल्डर का टारगेट क्या है। सबसे पहले यहाँ मैं दूंगा एक्चुअली सर्वर का नाम, जिस सर्वर के ऊपर वो फोल्डर एग्जिस्ट करता है। मेरे केस में वो SRV1 हो सकता है, आपका SRV2 हो सकता है, 3 हो सकता है, 4, जिस मर्जी सर्वर के ऊपर जो आपका शेयर फोल्डर है उसका यहाँ पाथ दे दें। अभी मैंने कोई फोल्डर शेयर नहीं किया तो मैं SRV1 करके एक फोल्डर को HR का नाम देता हूँ यहाँ से और मैं इसे ओके करता हूँ। यहाँ ये कहेगा कि इस सर्वर के ऊपर HR के नाम से कोई फोल्डर एग्जिस्ट नहीं करता शेयर। आप चाहते हैं कि मैं क्रिएट कर दूं तो मैं कहता हूँ ओके। बजाय इसके कि मैं मैनुअली जाके करूँ, मैं ये इस जो विंडो है इसको भी फोर्स कर सकता हूँ कि वो ये शेयर करे। वो पूछेगा local path of share folder, कि ये जो शेयर फोल्डर है इसको मैंने रखना क्या ना कहाँ है। मैं कहता हूँ जी F के अंदर शेयर्ड का एक फोल्डर है, इस शेयर के फोल्डर के अंदर तुम एक HR का फोल्डर है, ये HR का फोल्डर है जो शेयर के अंदर है, इस फोल्डर को तुमने शेयर करना है क्रिएट करके। वो कहेगा इसके अंदर भी कोई एग्जिस्ट नहीं करता, F के अंदर शेयर्ड के अंदर HR बनाना है, जाहिर बात है बनाऊंगा तो शेयर करूंगा, मैं यस कर देता हूं। अब देखिए मेरे पास इस फोल्डर टारगेट के अंदर एक मेरा HR का टारगेट आ चुका है। ठीक है, ये तो था एक मैनुअल तरीका कि मेरे पास कोई फोल्डर शेयर नहीं था। अगर मेरे पास कोई फोल्डर शेयर है, जैसे हमारे केस में SRV1 backslash SRV1 backslash मेरे पास डाटा 1 शेयर है, तो मैं कहूँगा data/1। अब मैं इसको यहाँ से ओके कर दूंगा। ये सिंपल उस सर्वर को can not be data 1, ठीक है, और एक मिनट मैं यहाँ से ये लिख दिया मैंने। देखिए अब इस सर्वर के ऊपर मेरे पास एक ही फोल्डर है HR का, और उस HR के फोल्डर के अगेंस्ट मेरे पास दो एड्रेस हैं इसी सर्वर के ऊपर, 2 3 जितने मर्जी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। मैं इसको अभी रिमूव करता हूँ और मैं यहाँ से इसको क्रिएट कर देता हूँ। अब मेरे पास एक HR का फोल्डर यहाँ क्रिएट हो चुका है। अब मैं एक और फोल्डर बनाता हूँ जिसको मैं रखता हूँ डाटा 1 का, जो कि हमारा पहले से शेयर है, और मैं डाटा 1 का यहाँ पाथ दे देता हूँ और यहाँ से मैं इसको ओके कर देता हूँ। अब आप देखिए मेरे पास इस नेम स्पेस के ऊपर दो फोल्डर्स मेरे शेयर हो चुके हैं, ठीक है। अब देखिए जब मैं इसको एक्सेस करूंगा मैं कहूंगा जी डबल बैक स्लैश। अब मैं इसके लिए विंडोज 7 की मशीन पे जाता हूं ताकि आपको बिल्कुल क्लाइंट साइड का आइडिया हो सके कि क्लाइंट जो है वो आपका इसको कैसे एक्सेस करेगा। ओके, अब इसके ऊपर अगर मैं जाता हूँ, डबल बैक स्लैश करता हूँ, मेरे पास है mylab.local/shr। ये वो एक्सेस पॉइंट है, ये वो जगह है जहाँ से तमाम यूज़र जो हैं वो इसको एक्सेस करेंगे, ठीक है। इसके अलावा कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ से ये यूज़र इसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। अब एक मिनट, क्या था जी, mylab.local। अब इसके ऊपर कहाँ था जी, ये HR1 जो शेयर का था वो एक्सेस हो चुका है, ठीक है। बजाय इसके कि मैंने किसी सर्वर का नाम दिया है, मैंने एक यूनिक नाम दिया है जो कि हमेशा मेरे केस में यही रहेगा, चाहे पीछे मैं 2 सर्वर लगा लूँ, 3 लगा लूँ, 4 लगा लूँ, जितने मर्जी से सर्वर लगा लूँ। अब जब मैं HR के फोल्डर को एक्सेस करूँगा और यहाँ कोई फोल्डर बनाता हूँ मैं, ठीक है, और एक और फोल्डर मैं डाटा 1 के फोल्डर में बनाता हूँ, डाटा 1 के फोल्डर में डाटा, ये मेरे पहले से क्रिएट है हमारी पिछली लैब के, इनको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, बल्कि यहाँ से डिलीट नहीं होंगे, परमिशंस का मेरे ख्याल में इसके ऊपर आ रहा है कि परमिशन नहीं है इसको। ओके, तो अच्छा देखिए मैंने शेयर के अंदर एक HR के अंदर एक फोल्डर बनाया है और एक फोल्डर मैंने डाटा 1 के अंदर बनाया है। अब जब मैं डोमेन कंट्रोलर पे वापस आता हूँ और मैं अगर देखना चाहूँ कि ये कहाँ बना है, ठीक है, तो मैं अगर ई के अंदर जाऊँगा, नेम स्पेस के अंदर जाऊँगा, तो नेम स्पेस के अंदर देखिए मेरे पास ये डाटा 1 पड़ा हुआ, डाटा HR पड़ा हुआ है। ये फोल्डर नहीं है, ये एक्चुअली फोल्डर्स टारगेट है, क्योंकि इनके ऊपर ये आप देखें छोटा सा शॉर्टकट आ रहा है, ये शॉर्टकट है, ये असल में चीज़ों को आगे फॉरवर्ड कर रहा है कि अगर कोई HR को देखें, यहाँ से मैं अगर इसको एक्सेस करूंगा ना, मुझे एक्सेस नहीं करने देगा, क्योंकि ये अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहा कि ये ई नेम स्पेस HR है क्या, क्योंकि सर्वर को तो नहीं पता, नेम स्पेस को पता ये क्या चीज़ है, मैंने क्या कॉन्फ़िगर किया है। लेकिन एक्चुअली जब मैं HR को एक्सेस करता हूँ तो मैं यहाँ आ रहा हूँ इस फोल्डर के अंदर, और देखें इस फोल्डर के अंदर न्यू फोल्डर पड़ा हुआ जो मैंने वहां से क्रिएट किया है, ठीक है। इसी तरह हमारे पास एक और फोल्डर शेयर है डाटा 1 का, वो यहाँ है, ठीक है। डाटा के अंदर देखें सेल्स और डाटा जो मैंने अभी वहां से बनाया था वो यहाँ पड़ा हुआ है। तो इसका मतलब क्या है कि डिफरेंट ड्राइव्स पे, डिफरेंट सर्वर्स पे जो भी डाटा पड़ा होगा आप उसको शेयर करेंगे, वहां से उसको एक्सेस कर देंगे तो वहां से वो यूज हो जाएगा। एक और केस आपको इसका मैं टेस्ट केस बना के देता हूँ कि अगर जैसे देखिए मेरे पास ये विंडो 7 है, ठीक है, इस विंडो 7 के ऊपर एक फोल्डर शेयर है हमजा के नाम से, ठीक है, और इस फोल्डर को मैं यहाँ से शेयर कर देता हूँ।
अब इस फोल्डर को जब मैं इस विंडोज 7 के सर्वर से शेयर करूंगा तो मेरे किसी यूज़र को अगर इस फोल्डर को एक्सेस करना है तो वो कैसे करेगा? जाहिर बात है उसके बाद एक तरीका तो ये है कि वो विंडोज 7 को एक्सेस करे डबल बैकस्लैश करके और फिर इसके अंदर वहां जाए। दूसरा तरीका क्या होगा कि वो मेरी जो नेम स्पेस मैंने बनाई है वहीं से कर दे। अभी मेरे ख्याल में पासवर्ड नहीं लग रहा तो हम यहीं से इसके ऊपर कॉन्फ़िगर कर लेते हैं नेम स्पेस पे कि यहाँ से मैं एक न्यू फोल्डर बनाता हूँ इसके अंदर और इसको कहता हूँ Win7 name इसका रखता हूँ, ठीक है। यहाँ इसका नेम रखता हूँ मैं हमज़ा रख देता हूँ, ठीक है। और मैं कहता हूँ हमज़ा, वो पूछेगा कि हमज़ा का जो फोल्डर है कहाँ शेयर है, ठीक है। तो इस केस में मुझे क्या देना होगा, मुझे क्योंकि वो शेयर तो यहाँ करना ना मैंने विंडोज 7 पे, वो मैंने सर्वर पे तो नहीं करना क्योंकि ये मेरा दूसरा File Server है जिसका आईपी है मेरे पास 10.10.56। मैं कहूँगा जी वो है जी आपका 10.10.10.56 पे, और 56 के ऊपर एक हमज़ा के नाम का शेयर फोल्डर। कहेगा अच्छा हमज़ा के नाम का कोई शेयर फोल्डर नहीं है, क्रिएट करना होगा, यस। और मैं यहाँ परमिशन दे दूंगा लोकल पाथ क्या है, ठीक है। लोकल पाथ क्या है, हमज़ा के सर्वर, हमज़ा विंडोज 7 के ऊपर ये जो मैंने हमज़ा का फोल्डर बनाया था ये वहीं पड़ा हुआ है, वहीं से इसको शेयर करना है, लेकिन एक्सेसिबल कहाँ से होगा ये आपका यहां से। अब देखें डाटा 1 कहाँ पड़ा हुआ है, इसी सर्वर के ऊपर। HR कहाँ पड़ा हुआ है, इसी सर्वर के ऊपर। हमजा कहाँ है, विंडोज 7 की मशीन के ऊपर, यानी दूसरे सर्वर के ऊपर पड़ा हुआ है। तो लेकिन उसको मैंने कॉन्फ़िगर कहाँ से किया है, अपने इसी सर्वर से नेम स्पेस बना के उस नेम स्पेस को मैंने एक्सेस किया है, ठीक है। और यहाँ से मैं डिफरेंट जितने सर्वर चाहे वो मैं यहाँ से ऐड कर सकता हूँ। ओके, नेम स्पेस सर्वर आपके एक से ज़्यादा हो सकते हैं, ये हम नेक्स्ट लेक्चर्स में करेंगे जब इनकी रेप्लिकेशन कर रहे होंगे, डिफरेंट नेम स्पेस सर्वर्स को ऐड करेंगे कि अगर मेरा ये पूरा सर्वर डाउन होता है तो मेरी जो नेम स्पेस को ओवरराइड कैसे करेगा। डाटा 1 के अंदर फोल्डर पाथ एक ही है SRV1 के ऊपर। रेप्लिकेशन जब हम करेंगे तब हम दो फोल्डर पाथ बनाएंगे और इसको वहां से कॉन्फ़िगर करके देखेंगे कि वो यहाँ से कैसे होता है, ठीक है। तो गाइज ये तो था आपका आज का लेक्चर कि DFS name space क्या होती है और उसके अंदर डिफरेंट शेयर फोल्डर कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं जो कि डिफरेंट सर्वर्स के ऊपर पड़े हो सकते हैं, ठीक है। इंशाअल्लाह ताला आने वाले हमारे लेक्चर्स में हम इसकी रेप्लिकेशन भी करेंगे और कल के लेक्चर में हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा अपने File Server के ऊपर, उसके ऊपर अब हम फाइल स्क्रीनिंग और जो कोटा मैनेजमेंट होती है उसको देखेंगे, कोटा कैसे लगता है डिफरेंट फोल्डर्स के ऊपर, फाइल स्क्रीनिंग कैसे लगती है, होती क्या और इसको कैसे कॉन्फ़िगर किया जा सकता है। तो नेक्स्ट लेक्चर तक मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।